हेलो, मेरे साथ हैं रामकृष्ण गेना और इन्होंने इसी साल जेईई मेन और एडवांस्ड में एक अच्छी सक्सेस पाई है। और रामकृष्ण से ही पूछते हैं कि उनकी जेईई मेन में क्या रैंक है, एडवांस में क्या रैंक है। और आज हम बात करने वाले हैं, मेरे ख्याल से आने वाले जो बच्चे हैं वो भी काफ़ी इन चीज़ों से सीख ले सकते हैं कि किस तरीके से स्ट्रेटजाइज करें अपनी प्रिपरेशन को और अपने आईआईटी के जो अपने सपने को साकार करें। तो रामकृष्ण, एक बार बताएं कि आप कहाँ के रहने वाले हैं और आपकी जेईई मेन एडवांस में क्या रैंक है और ये रैंक इलेवंथ मतलब ट्वेल्थ के साथ आई है या ड्रॉप किया आपने?
तो मेरा नाम रामकृष्णा गेना है और मैं सुजानगढ़ राजस्थान का रहने वाला हूँ। मेरी जेईई मेंस में ऑल इंडिया रैंक 115 थी और जेई एडवांस की ऑल इंडिया रैंक 609 थी। इसी के साथ मैंने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में साथ ही ट्वेल्थ के साथ ही मतलब अपना जेई का एग्ज़ाम क्लियर हो गया था, मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट में ही क्लियर हो चुका है।
एक थोड़ा सा फ्लिप साइड ये है कि जेईई मेन की 115 रैंक से फिर jee advanced में काफ़ी पीछे खिसके हैं, तो कुछ तो ऊंच नीच हुई होगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। पर इससे पहले एक बात और ये जानना चाहेंगे कि आपकी ट्वेल्थ की परसेंटेज कितनी आई थी और जो मैंने क्वेश्चन अभी पूछा है इसका भी एक बार जवाब दी कि ऐसा क्या हुआ या कोई गलती हुई है जिसकी वजह से 115 से हम 600 की रैंक में चले गए।
ट्वेल्थ में मैं 95.60 परसेंटेज थे। और जब ये बात करें कि मेंस और एडवांस के रैंक डिफरेंस का, तो सबसे बड़ा फैक्टर आता है कामनेस या फिर पेशेंस जो हम बोलते हैं। जेईई मेंस के और एडवांस के एग्जाम में बहुत फ़र्क है। मेंस में आपको दो अटैम्प्ट मिलते हैं तो आपका दिमाग उस हिसाब से शांत रहता है, पर जब एडवांस की बात आती है टॉप ढाई लाख बच्चे बैठने वाले हैं, ये चीज़ आपके दिमाग में नहीं घूमनी चाहिए। जो शायद मैं जब पेपर देने गया था तो वो मानसिक दबाव मेरे ऊपर था। यदि हम कोई भी तरह का दबाव ना रखें, काम रहे, पेशेंस रखे, पूरे पेपर टाइम इनफ रहेगा अपने पास, टाइम की कोई कमी नहीं रहने वाली। पर अगर हम स्टार्टिंग से ऐसा सोच के चले कि एडवांस का एग्जाम है, टफ आने वाला है, क्या होगा नहीं होगा, ज़्यादा ओवर थिंकिंग करेंगे तो जाकर आपका रैंक डिफरेंस आना ही आना है। तो बस वही कहूँगा कि एडवांस जब देने जाओ तो एकदम शांत दिमाग से जाओ, ज़्यादा कुछ पेपर के बारे में सोचो मत। आपने दो साल अच्छी मेहनत करी है और रैंक भी बढ़िया ही रहने वाली है।
नहीं, ये तो जनरल ज्ञान हुआ, तुमने क्या मिस्टेक की jee advanced में ताकि 115 रैंक से थोड़ा पीछे खिसक गए? हालांकि jee advanced की बहुत अच्छी रैंक है ये, बट स्टिल 115 के कंपैरिजन में तो पीछे गए हैं, तो कोई तो मिस्टेक होगी, so that others other student जो अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इस बात का ध्यान रख सकें।
तो जब मैं एडवांस का पेपर देता हूँ तो मेरा फ्लो ऐसा रहता है कि सबसे पहले केमिस्ट्री करता हूँ, फिर फिजिक्स एंड then mathematics. तो जैसे ही मेरा पेपर वन स्टार्ट हुआ, केमिस्ट्री से मैंने शुरुआत की थी और केमिस्ट्री के स्टार्टिंग के सात आठ क्वेश्चन में मैक्सिमम क्वेश्चन रॉन्ग चले गए थे। मतलब सेक्शन वन और सेक्शन टू में टोटल मार्क्स नलीफाई होकर जीरो हो गए थे, पॉजिटिव नेगेटिव मिलाकर। तो वो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बाद में मैंने अपने आप को कंट्रोल कर लिया था और बाद में पेपर स्मूथली निकल गया था। पर स्टार्टिंग के बीस मिनट आधा घंटा अगर आपके हाथ से निकल चुका है तो फिर उसमें जो मार्क्स लूज़ होंगे उससे मैं रैंक में डिफरेंस बहुत ज़्यादा आने वाला है। तो स्टार्टिंग में मतलब जब भी एग्जाम हॉल पर जाओ, पानी पी लो, थोड़ा शांत रहना है अपने को। वो गलती अगर शायद मुझसे ना होती तो मेंस में, एडवांस में भी मेंस जैसी रैंक आ जाती।
Uh, मुझे लगता है कि शायद तुम ये कहना चाह रहे हो कि अगर गुड स्टार्ट होती है तो मेरे ख्याल से एंड तक भी बढ़िया चलता है, और कभी कभी किसी कारण से अगर स्टार्ट थोड़ी सी वीक हो जाती है, जैसा कि आपके केस में हुआ कि कुछ क्वेश्चंस गलत हो गए, जबकि तुमने केमिस्ट्री से स्टार्ट किया तो केमिस्ट्री पसंद तो होगी और केमिस्ट्री स्कोरिंग भी है। ज़्यादातर बच्चे केमिस्ट्री से ही स्टार्ट करते हैं, chemistry, physics and then mathematics.
पर ठीक है, ये मेरे ख्याल से लर्निंग है सभी बच्चों के लिए कि क्वेश्चंस चूज केयरफुली करें और ये प्रेशर ना लें कि मेरे को पूरा पेपर सॉल्व कर रहा है पर क्वेश्चन मेरे पास इतना ही टाइम अवेलेबल है। थोड़ा टाइम ऊपर नीचे चलता है। हालांकि जैसे तुमने बताया कि शुरुआत में थोड़ी गड़बड़ हुई, then there after पंद्रह बीस मिनट के बाद में तुमने पिक्ड अच्छा किया, तो शायद उसकी वजह से चीज़ें कंट्रोल में आ गई। अच्छा रामकृष्ण, एक बात और हम जानना चाहते हैं कि भाई जैसे आ, आप कौन से बैच में हमारे कंपटीशन में एनरोल्ड?
कंपटीशन के कैट्स बैच में इनरोल था और बेस्ट पार्ट वो बैच का था कि टीचर्स के साथ गाइडेंस मिलता ही था और साथ में हमारा एक अलग से व्हाट्सअप ग्रुप भी बना हुआ था जिसपे हम स्टूडेंट्स एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर सकते थे, ये जान सकते थे कि भाई मेरे साथ वाला जो कॉम्पिटिटर है वो उसकी किस प्रकार से प्रिपरेशन चल रही है, कहीं मैं कुछ मिस नहीं कर रहा हूँ। ऐसे हम स्टूडेंट्स ने अलग से अपनी कम्युनिटी बना के रखी थी। तो हर दो दिन, चार दिन, छः दिन जब भी हमारा कोई टेस्ट होता था उसके बाद हम उसके रिगार्डिंग डिस्कस कर लेते थे कि टेस्ट में क्या परफॉर्मेंस आया, कौन सा हमारा टॉपिक वीक जा रहा है, खाली मेरे लिए टेस्ट टफ था कि बाकियों के लिए भी टेस्ट टफ था, वो चीज़ जानना ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि कभी कभार टेस्ट ज़्यादा टफ आ जाता है तो अपने मार्क्स बहुत कम हो जाते हैं और वो डीमोटिवेशन ना हो उसके लिए ये सब चीज़ें ज़रूरी है।
ख्याल से बहुत बढ़िया मैसेज इस बात से बच्चों को मिलता है। हम इसे दूसरे शब्दों में बोलते हैं, हम ये बात बोलते हैं कि जो पीयर ग्रुप होता है, जिनके साथ आप उठते बैठते हो, आपके जो दोस्त बनते हैं, they are important. चाहे वो दोस्त फिजिकली आपके साथ में रहते हों, मिलते हों, चाहे वो ऑनलाइन मीडिया में आपकी प्रिपरेशन के साथ में अगर जुड़ गए हों, अच्छे दोस्त बनाएं और हेल्दी कंपटीशन के साथ रखें, चीज़ें समझें। बिल्कुल जैसे पॉइंट कहा कि भाई कोई टेस्ट है, मेरा बिगड़ा मैथ्स में या फिजिक्स में या केमिस्ट्री में, फिर बाकी बच्चों से भी मालूम पड़ गया कि यार सबका ही बिगड़ा है, तो मेरे को इतना फिर इतना मतलब कॉन्फिडेंस लूज नहीं होता है। तो उससे मालूम पड़ता है कि पेपर ही टफ था, इसलिए शायद नंबर रिलेटिवली इस बार थोड़े से कम आए हैं। अच्छा रामकृष्णा, एक बात और बताएं आप, आपका राम नाम इतना अच्छा है ना कि नाम बोलते बोलते ईश्वर <laughs> हमें ब्लेसिंग्स दे देंगे। आ, मैं ये जैसे जानना चाहता हूँ कि भाई जेई की प्रिपरेशन, जैसे दो साल आपने प्रिपरेशन की है, आप दो साल से प्रिपरेशन की है इलेवन ट्वेल्थ में या उससे भी पहले कुछ कर रहे थे?
स्टार्ट इलेवन ट्वेल्थ में ही स्टार्ट की थी मैंने और टेंथ के बोर्ड एग्जाम्स तो मतलब कोविड के कारण कैंसिल हो चुके थे, उसके बाद प्रिपरेशन स्टार्ट किया और मेरे बड़े भाई थे गजानंद गेना, उन्होंने मुझे पूरा दो साल तक मेंटर किया, नरिश किया कि किस प्रकार प्रिपरेशन करनी है और पूरा गाइडेंस दिया गया। पिछले साल मेरे भाई भी कंपटीशन के ही कैट्स बैच में इनरोल थे और उनका आईआईटी खड़गपुर के अंदर सिलेक्शन हो चुका था पिछले साल, उन्होंने ड्रॉप ईयर में किया था अपना।
बहुत बढ़िया। हम तो चाहते हैं कि भाई जो बच्चा हमसे पढ़ रहा है या कहीं भी पढ़ रहा है वो सफल हो, मेहनत करे और अपने मुकाम तक पहुंचे। बट एक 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 जनरल डाउट ये आता है कि जैसे जेई एक बहुत ही इंटेंस एग्जाम है, खासकर आईआईटी में जाना, आईआईटी दिल्ली, बॉम्बे, टॉप आईआईटीज में थाउजेंड की रैंक लेके आना थोड़ा इंटेंस है ये। तो ऐसे में ये माना जाता है कि बहुत तरह के सेक्रीफाइसेस करने पड़ते हैं, किसी फंक्शन में नहीं जा सकते, आप खेल नहीं सकते। आपको क्या लगता है, क्या आपके साथ क्या हुआ? क्या आपने जो अपने स्पोर्ट्स, मान लो भले ही चेस खेलते हो या मान लो कोई आउटडोर स्पोर्ट्स खेलते हो या कोई फंक्शन हो, शादी हो, नहीं जा पाए, कोई बर्थडे फंक्शन है नहीं जा पाए, मतलब आपको क्या लगता है और आपने इसको कैसे हैंडल किया?
तो सबसे पहले अगर फैमिली फंक्शन की बात करें तो वो मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और मैंने कोई भी फैमिली फंक्शन मिस नहीं किया था। आपको अटेंड करना चाहिए, वो ज़रूरी है।
और सेक्रीफाइसेस की बात करें तो कभी भी रैंक लेके नहीं चलने का कि मेरे को टॉप थाउजेंड में लाना है, टॉप हंड्रेड में लाना है, टॉप फाइव हंड्रेड में लाना है। अपने हिसाब से प्रिपरेशन करते रहेंगे तो रैंक बढ़िया ही आएगी। और जब स्पोर्ट्स की बात आए तो मैं डेली तो नहीं जाता था, पर हर ऑल्टरनेट डे या फिर दो दिन छोड़ के डेली मैं क्रिकेट खेलने जाता था। डेढ़ घंटा, एक घंटा, डेढ़ घंटा क्रिकेट खेलते थे हम मेरे सारे फ्रेंड्स के साथ। और फंक्शन वगैरह तो मतलब मिस नहीं करना चाहिए। बाकी अपनी हॉबीज़ है तो कुछ भी करो, अपने टाइम को इफेक्टिवली यूटिलाइज़ करना है। जितने भी घंटे हम पढ़ाई करेंगे एकदम अच्छे से पढ़ाई करनी है हमें। ज़्यादा ओवर थिंकिंग करेंगे या फिर मेरे को इतना ही रैंक चाहिए तो फिर वो ज़्यादा डिमोटिवेशन करता है और फिर शायद उतनी रैंक आ भी ना पाए।
अभी तुमने बोला कि नंबर ऑफ आवर्स जो भी दे रहे हैं, तो क्या मैं पूछूं कि तुम्हारे ऑन एन एवरेज कितने घंटे तुम पढ़ते थे दिन में? चौबीस घंटे होते हैं तो उसमें कितने घंटे पढ़ाई को देते थे?
वैसे तो मैंने कभी कोई फिक्स टाइम टेबल फॉलो नहीं किया और काउंट भी नहीं किया कितने घंटे पढ़ाई की थी। बस इतना फिक्स था कि सात से आठ घंटे नींद लेनी है और हर दूसरे दिन एक डेढ़ घंटे खेलना ही है, और बाकी जो एवरेज एक्टिविटीज़ है उनको तीन घंटे चार घंटे डेली एक्टिविटीज़ है जो अपनी कोर्स की उनको लग जाते हैं, चार घंटे से चार साढ़े चार घंटे। बाकी जो टाइम आपको मिलता है उसमें से आधा टाइम तो आपका कोचिंग इंस्टीट्यूट में जा रहे हो, ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हो, उसमें लगभग एक ही लग जाएगा। फिर बचे हुए टाइम के अंदर अब मैं पहले होमवर्क कर लिया हमने, उसके बाद शीट होती है, मॉड्यूल होती है, डीपीपीज होती है, वो सब सॉल्व कर ली। बस इतना ध्यान में रखना है कि अपना कुछ बैकलॉग ना रह जाए। बैकलॉग जब तक कवर हो रहा है तब तक जितना पढ़ सको उतना पढ़ लो, बहुत है।
वेल सेड, मेरे ख्याल से वो जो डीपीपीज हैं, शीट है, जो मटेरियल है, अल्टीमेटली आप भी जानते हैं जेईई मेन हो या एडवांस्ड एग्जाम हो, क्वेश्चंस तो न्यूमेरिकल्स के फॉर्म में आते हैं, लॉजिकल क्वेश्चंस आते हैं, तो वो खाली थ्योरी पढ़ने से तो काम नहीं बनेगा, तो पहले से प्रायर प्रैक्टिस होनी चाहिए। अच्छा, एक और एक पॉइंट है कि जैसे मैं देखता हूँ बहुत सारे बच्चे जो हैं टेस्ट में उतने सीरियस नहीं रहते हैं। जो पीरियोडिक टेस्ट होते हैं, आप जब कोचिंग में पढ़ते हैं, कॉम्पिटिशन में पढ़ रहे हैं या कहीं भी पढ़ रहे हैं, तो हर तीन हफ्ते में मान लो कोई टेस्ट होता है आपका, और एंड में एग्जाम जब पास होता है तो वीकली टेस्ट होते हैं, और वो बिल्कुल और पास होते हैं तो वीक में दो दो टेस्ट भी होते हैं। तो how did you take test seriousness, मतलब आपने अच्छे से सीरियसली उनको uh, लिया, और एनालिसिस के बारे में आपको क्या लगता है कि टेस्ट देने के बाद बात खत्म हो गई या कुछ और भी मतलब बचता है उसके बाद?
टेस्ट को मतलब एकदम सीरियसली देना है। I have given plenty of test throughout my preparation, but was serious for each and every test, whether it is a weekly test, per day test means like topic wise test और कंबाइंड क्यूमुलेटिव टेस्ट। टेस्ट एकदम सीरियसली देना है और उनको फिर एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। अगर तीन घंटे का टेस्ट है तो मुझे तीन घंटे लग जाते थे वापस पूरे टेस्ट को एनालाइज करने में भी, लेकिन ऐसा होना चाहिए कि उससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन कभी भी वापस आ रहा है तो वो हमें क्लिक हो जाना चाहिए कि ये क्वेश्चन मैंने पहले सॉल्व करके रखा है और वापस उसमें दिक्कत नहीं आनी चाहिए। कम टाइम के अंदर वापस सॉल्व हो जाना चाहिए। मतलब एनालिसिस करो और एकदम थॉरली करो। और सबसे ज़्यादा एनालिसिस की ज़रूरत पड़ती है मैथ्स में ये और केमिस्ट्री में। मैथ्स के अंदर काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें जो एक बार जब हम देख नहीं लेते जब तक, तब तक हमें वो चीज़ें स्ट्राइक नहीं करती, चाहे कोई थियरम का एप्लीकेशन हो या कोई कैसे भी एप्लीकेशन हो। और केमिस्ट्री काफ़ी सारी चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी पड़ती है, रट्टा मारना पड़े, ऐसा बोलना चाहो, जो भी बोलना चाहो आप, लेकिन जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स आपको क्लिक होते रहेंगे और कॉन्सेप्ट की जितनी हो सके उतनी इन डेप्थ क्लैरिटी रख सकते हैं हम, जिससे बेनिफिट होगा।
I think I think you have answered very well of this particular question. तो जो एक बात बोली रामकृष्ण ने कि भाई आप अगर तीन घंटे का टेस्ट दे रहे हैं तो तीन घंटे एनालाइज करें। हम तो फिर भी यही बोलते हैं, मैं तो अक्सर यही बोलता हूँ कि तीन घंटे का टेस्ट दे रहे हैं तो कम से कम एक घंटा तो उसके पोस्ट एनालिसिस पे दे दो कि जो जो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं और जो गलत हुए हैं वो क्यों गलत हुए हैं, क्या वो कंसेप्चुअल एरर है, क्या वो कैलकुलेशन एरर है या कोई सिली मिस्टेक है। तो ये सब चीज़ें जैसा कि रामकृष्ण ने कहा कि अपने हिसाब से अपने टेस्ट को एनालाइज करें, पोस्ट एनालिसिस में ये मालूम पड़ जाए कि ये गलती मेरे से अब हुई है, चला चलो कोई बात नहीं, अब कभी भी ये टेस्ट दोबारा आ जाए तो वो गलती मुझसे दोबारा ना हो। I think आपने काफ़ी अच्छी अच्छी बातें बताई, मेरे ख्याल से बहुत बच्चे जो है मोटिवेट भी होंगे। आ, मुझे एक बात आपने अभी कही थी कि आ, आपने कैट से पढ़ाई की और मटेरियल डीपीपी शीट सॉल्व की और कोई ऑफलाइन ऑनलाइन कोई अलग से रेगुलर कोचिंग नहीं ली, मतलब इसका कोई स्पेसिफिक कारण जनरली ऐसा होता तो नहीं है?
तो जैसा मैंने अभी थोड़े पहले बताया था कि मेरे पास में भाई के थ्रू गाइडेंस था। अगर आप कोई भी चीज़ कर रहे हो तो मेन आपको गाइडेंस ही चाहिए। अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में इनरोल होते हो तो बेस्ट टीचर्स आपको बहुत अच्छी से अच्छी गाइडेंस देगी और कॉन्सेप्ट्स ऐसे है कि आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगे, कोचिंग्स में भी वही सेम कॉन्सेप्ट्स आने वाले हैं। पर अगर कॉन्सेप्ट्स का फ्लो सीक्वेंस अगर सही है और आप टाइमली मैनेज कर पा रहे हो कि सिलेबस छोड़ नहीं रहे, अगर आप खुद सेल्फ डिसिप्लिन्ड हो तो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मेन आपको शीट सॉल्व करना है और दुनिया भर की रिसोर्सेज लेने की ज़रूरत नहीं है। खाली एक चीज़ अपना जो भी ऑफलाइन कोचिंग जा रहे हो, कंपटीशन में आ रहे हो, तो वहाँ की शीट सॉल्व करो, वहाँ की डीपीपी सॉल्व करो। कई बार हम क्या करते हैं कि शीट भी सॉल्व कर लेते हैं, फिजिक्स मैथ्स वर्मा ले लिया, हीरोडोव ले लिया, क्रोटोव ले लिया, फिर मैथ्स में भी सेंगेज भी उठा रहे, शीट भी कर रहे, फिर लास्ट में होता क्या है, हम सबकी ईजी क्वेश्चंस तो कर लेते हैं पर टफ क्वेश्चंस को छोड़ देते हैं, जो बहुत गलत चीज़ है। अपने को tough questions level by level अपना लेवल इंप्रूव करना है। अगर हम सारे शीट्स के ईजी क्वेश्चंस कर लेंगे फिर उसका कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। तो उसके लिए मैंने ऐसा
चलिए बस एंड की तरफ चलते हैं। एक आखिरी क्वेश्चन आपसे कि final words for the aspirants who will be writing the JEE exam in 24, 25, जो अभी ग्यारहवीं में है या ट्वेल्थ में है, वो 2024 या 25 में अपना एग्जाम लिखेंगे, उनको फाइनली आप क्या बोलना चाहेंगे, ये कर लेना भाई जरूर और ये बिल्कुल मत करना।
जो ज़रूर करना है वो रेगुलर स्टडीज़, एक भी दिन की छुट्टी नहीं लेनी है। कुछ भी हो, हॉलीडे जितना मिनिमम कर सके कि अब यार आज तो संडे कोचिंग भी नहीं है, रेस्ट करेंगे, वो नहीं करना है। कंटिन्यूसली पढ़ते रहना है। और जो नहीं करना है वो सोशल मीडिया यूज़ नहीं करना है। हो सकता है कि आप में से काफ़ी जन एट स्टैंडर्ड टेंथ स्टैंडर्ड से सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव होंगे, पर जितना कम सोशल मीडिया का आप यूजेस करोगे उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल होगा, क्योंकि सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस लाता है। बस अपने आप को एक अच्छी ऐसे ग्रुप ऑफ कम्युनिटी से जोड़ के रखें जो बच्चे पढ़ते हैं और उनका भी आपके जैसा ही टारगेट है, उन्हें भी जेई एडवांस जेई मेन में ही स्कोर करना है, बेटर रैंक लानी है, और आपसे हायर हायर लेवल के स्टूडेंट्स होने चाहिए, वो उस चीज़ का ध्यान रख ले। और बस लास्ट में यही करूँगा कि जेई एंड नहीं है, जो भी करो अच्छे से करो, मेहनत करना सीख जाओ, वो बेनिफिट रहेगा। क्यों डरे ज़िंदगी में क्या होगा, और कुछ ना हो तो तजुर्बा ही होगा। ये एक टीचर काफ़ी फेमस है यूट्यूब पर, वो कहते हैं, और मैं उनको काफ़ी फॉलो भी करता हूँ, तो बस यही चीज़ें याद रखें।
I think I, I'm seeing a sort of teacher in you. In future, you will be a good speaker or good orator to guide and to motivate people. बहुत बढ़िया लगा रामकृष्ण आपसे बात करके and wish you all the best for your future. और अभी कौन से आईआईटी जा रहे हैं आप फाइनली?
आईआईटी दिल्ली में जा रहा हूँ मैं, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग।
तो IIT Delhi and computer science and engineering, all the very best to you.